नमस्कार, पीटीएन न्यूज़ के पीटीएन हेल्थ प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं भानु प्रकाश। अभी हम आए हुए हैं कंकड़बाग में, कंकड़बाग चंदन ऑटोमोबाइल के नज़दीक में, जहां पर डॉक्टर रत्नेश हैं जो कि ई एन टी स्पेशलिस्ट हैं। ये पी एम सी एच में भी कार्यरत हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, अभी बरसाती मौसम चल रहा है और सीजन में, इस मौसम में चूँकि ये तीनों संबंधित आपका कान हो गया, गला हो गया, नाक हो गया, इसमें बीमारियां काफ़ी होने लगती है। जैसे बहुत तरह की एलर्जी आने लगती है। तो सबसे पहले हम एलर्जी से बात करेंगे सर कि जो ये बरसाती मौसम है इसमें कौन-कौन सी बीमारियां हो जाती हैं?
देखिए, ये जो बरसाती मौसम, सावन का मौसम शुरू हुआ है, अ, सब लोग जानते हैं कि थोड़ा इन्फेक्शन का रेट अभी ज़्यादा बढ़ जाता है। शुरुआत वो वायरल इन्फेक्शन से होता है, फिर एक दो दिन, दो दिन, तीन दिन के बाद वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में कन्वर्ट कर जाता है। हमारे जहाँ तक हमारे कान नाक गला का सवाल है, कान में जिसको कान बहने की थोड़ी भी समस्या है पहले से, उनके कान में फंगल इन्फेक्शन अभी के मौसम में बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। फंगल मीन्स फफूंद जो बोलते हैं, उसका इन्फेक्शन रेट जो होता है वो कान में काफ़ी बढ़ जाता है। उसका कारण, जो मुख्य कारण है, इस मौसम में ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है, हवा में नमी ज़्यादा होने की वजह से फंगस को ग्रोथ करने के लिए आ, मतलब उचित माध्यम मिल जाता है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करता है।
अच्छा अच्छा अच्छा। कान बहने की समस्या सबसे शुरुआती में इस मौसम में बहुत ज़्यादा हो जाता है और इस सम
प्लस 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 इस मौसम में क्या है ना कि जो हवा में धूल कण या फंगल स्पोर्स रहते हैं वो काफ़ी मात्रा में रहते हैं, उसकी वजह से एलर्जी काफ़ी बढ़ जाता है। जिसको भी गले में खराश की समस्या है या मौसम बदलने पे सर्दी खांसी होता है, तो उस एलर्जी के कारण से ये कान नाक गले की समस्या बढ़ जाती है इस समय में, इस मौसम में।
तो इसकी पहचान कैसे करें कि ये समस्या बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, मतलब ये वायरल से आपको संक्रमित होने वाली समस्या जो हो जाती है, इसकी पहचान हम कैसे करें?
बेसिकली क्या है, इसकी शुरुआत कान के इन्फेक्शन की जो बात करें हम, तो लोगों को पहले कान खुजलाने की समस्या होती है।
जी जी, खुजली
शुरुआत में कान लगेगा कि कान मेरे खुजली हो रहा है, कुछ भारी भारी सा हो गया है, कान बंद हो गया है।
खुजलाहट हो रहा है जी।
अगर दो तीन दिन में उन्होंने सही इलाज शुरू नहीं किया तो या तो वो कान खुजलाएंगे, उसकी वजह से वो जख्म बन जाता है, या फिर फंगस और ज़्यादा ग्रो करने की वजह से तीन से चार दिन के बाद उसमें से पानी जैसा डिस्चार्ज आने लगता है कान से। और एक बार जब डिस्चार्ज आने लगता है तो फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी उसमें कान में हो जाता है।
तो ये बहुत बड़ी बीमारी तो नहीं होती है ना?
नहीं नहीं, बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, ये एकदम लोकल कान का इन्फेक्शन है। अगर सही समय पर आप दो से तीन दिन चार दिन के अंदर डॉक्टर से दिखाते हैं, प्रॉपर दवा खाते हैं, डालते हैं, उसको क्लीन करवाते हैं, तो ये छोटी बीमारी बन के रह जाती है। अगर इसमें कोई लापरवाही करता है, जैसे कान में खुजली हो रहा है, फंगस हो गया, वो किसी को दिखा नहीं रहे हैं, ऐसे ही खुद से दवा ले लिए मेडिकल स्टोर से जाके, या दवा भी न लेके वो खुद से कोई दवा ले जो घर में पड़ी हुई है।
वही घरेलू उपाय भी करने लगते हैं लोग।
अक्सर आदत है कि अक्सर आदत है कि लोग कान में तेल डाल लिए, कोई पहले का ड्रॉप है, आई ड्रॉप है, वो भी डाल लेते हैं।
जी जी जी।
तो इस तरह का काम ना करें। ऐसी लापरवाही होने पे पाँच छः दिन या एक सप्ताह से ज़्यादा इन्फेक्शन अगर रह गया फंगस कान में, कान के पर्दे पे अगर फंगस लग गया, तो कई बार वो पर्दा को खा जाता है।
अच्छा,
फंगस जो है वो पर्दे को गला देता है।
तो तो सुनने में भी प्रॉब्लम होता होगा?
तो सुनाई का तो प्रॉब्लम होता ही है, वो तो शुरू से ही जब फंगस लगा तभी से कान भारी और सुनाई थोड़ा भारी भारी हो जाता है।
फंगस लगा तब। हम्म,
बट अगर पर्दे को खा गया तो फिर वो परमानेंट प्रॉब्लम हो जाता है उनके लिए, जिसको बोलते हैं कि कान बहने की समस्या फिर रेगुलर हो जाती है, जिसको फिर हम लोग चदरे का छेद बोलते हैं या पर्दे का छेद, जिसको डॉक्टरी मतलब मेडिकल टर्म्स में क्रोनिक सपुरेटिव ओटाइटिस मीडिया बोलते हैं। फिर वो इन्फेक्शन जो पहले फंगस जो एक्सटर्नल ईयर में लगा था वो धीरे से मिडिल ईयर में चला जाता है इन्फेक्शन उसका।
अच्छा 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 अच्छा।
तो वो परेशानी है, मतलब वो लापरवाही उतना नहीं होना चाहिए।
तो इसका फिर इलाज होता है होगा कि नहीं?
आ, जो इन्फेक्शन मिडिल ईयर में चला जाता है तब उसका भी होता है, बट उसका इलाज, हाँ नहीं, उसका इलाज ना नाइन्टी परसेंट केसेस में सर्जिकल में जाना पड़ता है।
हम्म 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 लॉन्ग टर्म हो जाता है।
फिर फिर पर्दे का ऑपरेशन करिए, और ज़्यादा बीमारी हुआ तो फिर हड्डी का भी ऑपरेशन करना पड़ जाता है।
अच्छा अच्छा अच्छा। ओहो हो।
लेकिन पर्दे का ऑपरेशन बहुत आम है, लेकिन उससे बचने का कोशिश करना है। कोशिश करना है कि थोड़ा भी हमें कान में खुजली लगे, कान भारी लगे, कान में दर्द लगे, तो खुद से कुछ साफ़ सफाई ना करके कान के विशेषज्ञ को जाकर मिले और जो सलाह देते हैं फॉलो करें उसको।
तो अभी हम बात कर रहे हैं डॉक्टर रत्नेश कुमार से, जो कि आपको कंकड़बाग में इनका अपना क्लिनिक भी है और इन्होंने बहुत अच्छी सलाह दी है कि कान बहना बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, अगर शुरुआत में आप इसका इलाज करा लेते हैं तो। नहीं तो अगर छूट जाता है, अपने से इलाज करने लगते हैं तो बीच सेक्शन में जाकर वो बड़ा रूप ले लेता है, फिर पर्दा तक पहुंच जाता है और ये पर्दा का फिर सर्जरी ही एकमात्र उपाय बता रहे हैं सर। नहीं। तो सर आपने, हाँ जी।
और अगर पर्दे में बीमारी मिडिल ईयर में इन्फेक्शन हो जाता है, उसके बाद भी बहुत बार लोग लापरवाही करते हैं, खुद से दवा लिए, किसी से पूछ के दवा कर लिए, और उसमें लापरवाही अगर करते हैं वो लोग छः महीना साल भर ऐसे गुजरने लगता है।
जी।
कान चूँकि देखिए बहुत स्ट्रॉन्ग बनाया है बनाने वाले ने, काफ़ी स्ट्रॉन्ग और काफ़ी मैंने सेफ बनाया है उसको, लेकिन जब बीमारी एक बार हो जाती है, अगर उसको सही समय पर सही विशेषज्ञ से इलाज नहीं कराएंगे तो कई बार वो मिडिल ईयर का इन्फेक्शन जो पर्दे के छेद तक सीमित रहता है, वो हड्डियों में इन्फेक्शन पकड़ने लगता है।
जी।
वो अंदर ही अंदर दवा खाने से कई बार वो दब जाता है, फिर वो दो चार छः महीने के बाद शुरू होता है। और हड्डी में जब एक बार इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा लग जाता है, जब हड्डी सड़ने लगती है, बदबू करने लगती है, तो फिर बहुत चांसेस रहता है कि वो इन्फेक्शन आगे चलकर छः महीना, साल भर, दो साल, पाँच साल, पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, वो इन्फेक्शन ब्रेन तक भी जा सकता है और तब वो मरीज़ के लिए जानलेवा हो जाता है।
अरे।
फिर मरीज़ को न्यूरोसर्जन और कान के सर्जन के पास दौड़ना पड़ता है और आईसीयू के सेटअप में ही इलाज हो पाता है।
तो अभी हम बात कर रहे हैं डॉक्टर रत्नेश कुमार से, ईएनटी विशेषज्ञ हैं जो पीएमसीएच में भी कार्यरत हैं और इनका अपना क्लिनिक कंकड़बाग में है। कंकड़बाग में आप अगर इनके सलाह अच्छी लगती है तो ज़रूर आएँ और इलाज कराएं, ये बहुत अच्छे डॉक्टर हैं। और अभी हम बात कर रहे थे कान के बारे में। सर ने कान के बारे में बताया कि अगर कान बहता है और उसका इलाज आप प्रॉपर ढंग से कराते हैं तो आपका ये मौसम जो बरसाती मौसम है उसमें आप बचाव कर सकते हैं। नहीं तो ये कान का जो बहना होता है, अगर इस पे लापरवाही करते हैं तो पर्दा तक जाता है और पर्दा फिर सर्जरी करनी पड़ती है, फिर ब्रेन तक ये चीज़ चला जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि आप इनकी बात को जान समझ रहे होंगे। और अभी हम फिर बात करते हैं सर, अब सब समय तो कम है और कान की समस्या ही पे बात कर रहे हैं, तो और हमारे जनता को क्या आप जो देखने वाले दर्शक हैं उनको क्या सलाह देना चाहते हैं, कैसे वो और अपने कान को बचाव कर सकें?
देखिए, आजकल के मौसम में या हमेशा के लिए ध्यान रखें कि कान की सफाई खुद से ना करें। कान में ईयरबड का इस्तेमाल बहुत ही समझदारी से करने का ज़रूरत होता है। ईयरबड बहुत अंदर नहीं ले जाएं, कान में जो बाल रहता है सिर्फ वहीं तक रखें, उसके अंदर जाने से वो उससे इन्फेक्शन होता है। और अभी के मौसम में थोड़ा भी खुजलाहट, दर्द या कान से पानी आने जैसा आपको महसूस होता है तो तुरंत डॉक्टरी सलाह लें, विशेषज्ञ से मिलें। और एक और समस्या आजकल जो बहुत आ रही है, कई बार लोग दूर के मरीज़ आते हैं मुझ मेरे पास पटना के बाहर के, कि डॉक्टर साहब पंद्रह दिन बीस दिन पहले मेरे कान से सुनाई अचानक चला गया और फिर हमने पाँच दिन छः दिन तक दस दिन तक इलाज कराया, ठीक नहीं हुआ तो अभी आए।
जी जी। जी जी।
और जब हम लोग यहाँ जांच कराते हैं तो मालूम पड़ता है कि उनका सुनाई का नस बिल्कुल बैठ गया है, मीन्स कि सुनने की कैपेसिटी ज़ीरो हो गई है। तो वैसे केस में आपको लगे कि सुनाई आपका कम हो गया है, अचानक से कम हो गया है, तो बिल्कुल लापरवाही ना करें। आप तुरंत विशेषज्ञ से, कान के जो भी डॉक्टर आपके नज़दीकी हैं जिनसे आप मिल सकते हैं, उनसे मिल करके उसका प्रॉपर चेकअप और इलाज कराएं। और कान को छेड़े नहीं, खुद से सफाई नहीं करें, बिना डॉक्टरी सलाह के कोई दवा कोई तेल न डालें कान में।
तो डॉक्टर साहब का सुझाव माने और अपने बचाव करें अपने कानों का बरसाती मौसम में या किसी भी मौसम में। ये कान की बचाव, अभी अभी हम बात कर रहे हैं सिर्फ कान के बारे में, कान में जो रोग है उसके लिए, लेकिन नेक्स्ट एपिसोड में हम डॉक्टर साहब से बात करेंगे आपको गला और नाक के बारे में कि ये जो सर्दियाँ हो जाती है चलते चलते मौसम में जो धूप लगता है, धूल धक्कड़ से आपको जो है एलर्जी हो जाती है, इससे कैसे बचे, इसके बारे में हम नेक्स्ट एपिसोड में मिलेंगे। तब तक के लिए आप हमको इजाज़त दें। डॉक्टर साहब बहुत बहुत धन्यवाद हम हमें सलाह देने के लिए।
जी धन्यवाद।
अगर ये कार्यक्रम अच्छा लग रहा है तो इस कार्यक्रम को सब्सक्राइब करना न भूलें। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट एंड शेयर करें। धन्यवाद।